एक उन्नत साधक को आत्मज्ञान की ओर बढ़ने के लिए हमारे दादा गुरु ने, श्री स्वामी शिवानंद महाराज ने बीस सूत्री कार्यक्रम दिया हुआ है, ट्वेंटी point formula, और इसे अपनाने का प्रयत्न करने का प्रयत्न करना चाहिए। उसमें पहला है ब्रह्म मुहूर्त, अर्थात प्रातःकाल चार से लेकर के साढ़े सात तक अपनी जो साधना के कार्यक्रम है, स्नान से लेकर के अंत में क्षमा प्रार्थना तक आगे बढ़ सकता है, वो करने का प्रयत्न करना है, क्योंकि इस समय में जो वातावरण है बड़ा शांत रहता है। दूसरा है आसन। अपने शरीर के अनुसार में, आयु के अनुसार में जो भी आसन हो सकते हैं उनको कुछ पाँच मिनट दस मिनट करने का प्रयत्न करना चाहिए। अप टू मतलब कि पंद्रह मिनट तक हो सके तो अच्छी बात है। तीसरा है जप, भगवान के नाम का स्मरण। अपने गुरु मंत्र, जो गुरु मंत्र दिया है, इष्ट मंत्र है, उसका निरंतर स्मरण, उसका जप होना चाहिए, क्योंकि जप को कहते हैं कि ये पापों का नाशक है। जकारो जन्म विच्छेदः, जो शब्द से जन्म का विच्छेद होता है, और पकारो पापनाशन, पौ जो शब्द है उससे पापों का नाश होता है। और चौथा है भोजन नियंत्रण। भोजन नियंत्रण का तात्पर्य है सात्विक भोजन, अल्पाहार यानी कि ठूस ठूस के भी नहीं खाना है, बहुत बार भी नहीं नहीं भोजन करना है, और मांसाहार और जो नशा इत्यादि है इसका तो निरंतर, इसका तो त्याग ही होना चाहिए। फिर है ध्यान, जैसे भी आता अपने आप को उसको थोड़ा सा उसका अभ्यास करना। छठा नियम है स्वाध्याय। स्वाध्याय का तात्पर्य है अध्ययन करना, शास्त्रों का, उपनिषद है, गीता है, महाभारत है और अन्य है। अगर क्रिश्चियन है तो बाइबल है, सिख है तो गुरु ग्रंथ साहब है। इससे जो विचार हैं वो शुद्ध बनते हैं। सातवां नंबर है मन को उन्नत करना, एलिवेट योर माइंड. प्रार्थना से, स्त्रोत से, भजन से, कीर्तन से, श्लोकों से अपने मन को उन्नत करना, क्योंकि इन श्लोकों का जो अर्थ है बहुत गंभीर होता है। आठवां पॉइंट है ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य का अभ्यास करना। वो गृहस्थ में है, विवाहित है, तो धीरे धीरे उनको ब्रह्मचर्य की ओर बढ़ने के लिए उसमें विस्तार को लाना, विस्तार लाना उसमें। फिर है नौवां है दान। दान का तात्पर्य है किसी प्रकार का दान हो, वाणी का दान है, धन का दान है, विद्या का दान है, वस्तुओं का दान है, अन्न का दान है, और वो कोई भी हो सकता है, पशु पक्षी हो सकते हैं, कीट हो सकते हैं, मनुष्य हो सकता है। दसवां पॉइंट है सत्संग। सत्संग ऐसा माध्यम है कि जो बुरी आदतों से दूर ले जाता है। ग्यारहवां है व्रत, उपवास। हफ्ते में या पंद्रह दिन में जैसे एकादशी का व्रत है, इससे जो पेट, जो शरीर के जो टॉक्सिन्स वगैरह होते हैं वो भी दूर होते हैं और एक प्रकार का मन उन्नत रहता है, मन में उल्लास रहता है। फिर है जपमाला, बारहवां पॉइंट, यानी अपने पास एक माला निरंतर होनी चाहिए। अगर कहीं जा रहे हैं तो माला साथ में होनी चाहिए या कभी गले में होनी चाहिए। माला से निरंतर ईश्वर का स्मरण रहता है। फिर है मौन। मौन भी एक साधना का बहुत एक पोटेंट मीडियम है, बहुत ही प्रभावशाली माध्यम है। भोजन करते समय प्रातःकाल में आधे घंटे से आरंभ अगर मौन का अभ्यास होता है तो इससे चित्त शुद्धि होती बहुत अधिक। चौदहवां पॉइंट है वाणी नियंत्रण, कंट्रोल ऑफ स्पीच, यानी कि किसी की निंदा नहीं करना, अपशब्द नहीं कहना, छोटों को अपने से जो छोटे हैं उनसे ज़ोर से बोलना ये भी नहीं करना है, किसी की निंदा नहीं करनी है, किसी को हतोत्साहित नहीं करना है, जहाँ तक हो सके उन्हें उत्साहित प्रोत्साहित करने का प्रयत्न करना है, किसी भी क्षेत्र में हो, यानी कि वो पॉजिटिव क्षेत्र में हो। पंद्रवा पॉइंट है संतोषी स्वभाव। वस्त्रों के माध्यम से कम वस्त्र पहनो, अपनी जो आवश्यकता है वो भी कम हो। जितनी ज़्यादा आवश्यकताएं ज़्यादा होंगी तो मन उतना ज़्यादा विचलित रहेगा। सोलहवां पॉइंट है प्रेम का अभ्यास। प्रेम का अभ्यास का तात्पर्य है क्षमा, दया, करुणा, अहिंसा, इनका अभ्यास प्रेम का अभ्यास है कि सबके भीतर एक ही ईश्वर का निवास है। सत्रहवां पॉइंट है आत्ममंथन, इंट्रोस्पेक्शन, कि मैंने कोई गलती तो नहीं की आज। सोते समय भगवान का नाम, प्रातःकाल उठते हुए भगवान का नाम, अगर गलतियां की हैं तो उसके लिए प्रायश्चित करना, जप को बढ़ा देना, प्रार्थना को बढ़ा देना, मौन रह जाना। अठारहवां है अपना कर्तव्य ठीक से निभाना, गृहस्थ के रूप में, व्यापार के रूप में, चाहे कहीं भी किसका क्षेत्र हो, जो उसे कर्तव्य कर्म दिया है उसको ठीक से निभाना, उसको सेवा कार्य के माध्यम से उसे करना। उन्नीसवां पॉइंट है आत्मचिंतन। आत्मचिंतन का तात्पर्य है मेरा स्वरूप क्या है, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ। आत्मा में आत्मा में अनात्मा में भेद करना, जड़ चेतन में भेद करना। और जो बीसवां पॉइंट है उससे कहते हैं रिमेंबर ऑफ गॉड, यानी ईश्वर का स्मरण करना निरंतर।